Hello everyone, welcome to study with Gyan Prakash. दोस्तों, उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के द्वारा PCS 2023 का विज्ञापन जारी कर दिया गया है और आज के अखबारों में भी इसे प्रकाशित किया गया है। तो जो शॉर्ट नोटिस है उसके मुताबिक जो जानकारियां सामने आ रही हैं वो मैं आपके सामने रख रहा हूं। देखिए, इसका जो विस्तृत विज्ञापन है वो 3 मार्च को U P P S C dot U P dot N I C dot in पर उपलब्ध रहेगा और इसमें आपको ऑनलाइन आवेदन करने की प्रक्रिया, शुल्क जमा करने की प्रक्रिया, जाति प्रमाण पत्रों का प्रोफार्मा, प्रारंभिक तथा मुख्य परीक्षा के विषय और पाठ्यक्रम, परीक्षा केंद्रों के जिलों के नाम, रिजर्वेशन और आयु में छूट के संबंध में निर्धारित महत्वपूर्ण निर्देश आदि उपलब्ध रहेंगे। तो अभ्यर्थी विस्तृत विज्ञापन देखने के पश्चात और अर्ह होने की स्थिति में ही आवेदन करें, ये बात यहाँ पर बोल्ड लाइन में लिखी गई है। देखो, कुल मिला के देखा जाए तो वर्तमान में UPPCS के लिए जो इस बार रिक्त पद हैं उनकी संख्या काफ़ी कम है, लेकिन ये पद आगे चलकर बढ़ेंगे इसकी पूरी संभावना है। फिलहाल अगर देखा जाए तो कुल 173 पदों पर ये NOTIFICATION जारी किया जा रहा है। और यहाँ पर देखिए लिखा गया है कि रिक्तियों की संख्या परिस्थितियों और आवश्यकता अनुसार घट बढ़ भी सकती है। तो शैक्षिक अर्हता के बारे में बताया जा रहा है। हालांकि फ्रेंड्स, कुछ पद ऐसे होते हैं जिसके लिए शैक्षिक अर्हता अलग होती है, लेकिन सामान्यतया अगर आप स्नातक हैं तो आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। आयु सीमा के बारे में बताया जा रहा है कि 1 जुलाई 2023 को आपकी उम्र मिनिमम 21 साल या मैक्सिमम 40 साल होनी चाहिए। लेकिन अगर आप उत्तर प्रदेश से हैं और रिजर्व कैटेगरी से आते हैं तब आपको लगभग 5 साल की छूट भी मिलती है। ऐसी कंडीशन में आप 1 जुलाई 2023 को अगर 45 साल की उम्र धारित करते हैं तब भी आप यहां पर आवेदन कर सकते हैं, ये बात आप लोग ध्यान रखिएगा। इसी प्रकार दिव्यांगजन हेतु अधिकतम आयु जो है वो 55 साल रखी गई है, तो ये भी एक बहुत ही ज़बरदस्त छूट है एज लिमिट में। और बाकी की जो जानकारी होगी वो आपको मिलेगी मेन NOTIFICATION में। आपके लिए जो आवेदन की प्रक्रिया है यह 3 मार्च को स्टार्ट कर दी जाएगी। लास्ट डेट इसके लिए कब, कब लगाई गई है तो 6 मार्च बताई जा रही है। लेकिन आप लोग हर हालत में, मतलब ये कि जो यहाँ पर आपको 3 अप्रैल तक फॉर्म कंप्लीट कर लेना है, क्योंकि 3 अप्रैल तक अगर आप अपना रजिस्ट्रेशन नहीं कर पाते हैं तो ऐसी कंडीशन में आपको जो है काफ़ी मुश्किलें होंगी, मतलब आप फॉर्म ही नहीं भर पाएंगे। ये जो डेट मिलती है ये तो बस आपको मेन पार्ट को सबमिट करने के लिए मिलती है। वैसे भी इस बार OTR बहुत ही ज़रूरी है और अगर आपने OTR की जो प्रक्रिया है उसको पूरा नहीं किया है तो आज ही पूरा कर लें। विदाउट OTR जो है अगर आप आवेदन करते हैं तो 31 मार्च के बाद कोई भी फॉर्म आप भर नहीं पाएंगे। तो बेहतर होगा कि अपना OTR आप पहले कंप्लीट कर लें। OTR कैसे पूरा करेंगे इसके बारे में आपको जो है पूरी जानकारी दे दी गई है एक वीडियो के माध्यम से, जिसका लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको दे दिया गया है। देखो फ्रेंड्स, यहाँ पर एक बड़ा सवाल और भी आता है कि UPPCS की परीक्षा जो कि 14 मई को होगी प्रारंभिक परीक्षा, तो अब से अगर कोई अपनी तैयारी को स्टार्ट करे तो क्या वो प्री को क्रैक कर सकता है? तो दोस्तों मेरा आंसर है यस, बहुत ही आसानी से आप प्री को क्रैक कर सकते हैं, बशर्ते कि आप एक सही रणनीति पर चलें। तो इसके लिए देखो, अगर आप Question paper उठाएंगे तो कुल मिला के 150 प्रश्न होते हैं जीएस के पहले पेपर में और 100 प्रश्न होते हैं जीएस के दूसरे पेपर में, जिसको आप लोग सी सेट के नाम से जानते हैं। सी सेट केवल क्वालिफाइंग होता है, इसमें आपको 33% मार्क ही केवल लाने हैं, लेकिन ये कंपलसरी है। और वहीं पर अगर हम देखें तो फ्रेंड्स यहाँ पर एक बात और भी, तो दोस्तों यहाँ पर आपको जो आपका जीएस का पहला पेपर है उसमें कम से कम 100 प्रश्न अगर आप सही सही कर लेते हैं तो आप मेंस देने के लिए चयनित हो जाते हैं। तो इसमें से 40 प्रश्न लगभग आपके Current Affair से आते हैं। और Current Affair कब तक का पढ़ें, तो देखो फ्रेंड्स यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि 2023 पूरा का पूरा जो करंट है वो आपके लिए इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि कुछ प्रश्न ऐसे भी होते हैं जिनका बैकग्राउंड काफ़ी पुराना होता है, लेकिन एटलीस्ट जो आपको जो है छः महीने का कम से कम आपको छः महीने का जो करंट है वो तो आपको पढ़ना ही पड़ेगा। तो ये छः महीने का करंट आप कैसे पढ़ सकते हैं, दो तरीके हैं। पहला तो ये है कि आप पिछले छः महीने का जो करंट है अगर उसका नोट्स आपने बनाया है तो उसको पढ़ें। अगर आपके पास नोट्स नहीं है तो आप हमसे ये नोट्स ले सकते हैं। ये नोट्स डाउनलोड करने का डायरेक्ट लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, जाकर आप एक बार चेक कर सकते हैं। अगर आप सीरियसली प्रिपरेशन कर रहे हैं तो ये नोट्स आपके लिए बहुत ही ज़रूरी हैं और इसे आपको परचेज ज़रूर करना चाहिए। इसके बाद फ्रेंड्स आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं वीडियो एग्ज़ाम के बारे में। देखो फ्रेंड्स, वीडियो की जो पुनः परीक्षा होने वाली है, सबसे पहले तो ये समझिए कि यहाँ पर कुल जो पद हैं 2018 में आए थे उन्नीस सौ तिरपन पद, और इसकी जो पुनः परीक्षा होगी ये कब तक होगी, तो इसका अंदाज़ा आप दो तथ्यों से लगा सकते हैं। पहली बात तो ये कि वीडियो री एग्ज़ाम के लिए अभी तक किसी भी एग्ज़ाम एजेंसी का चयन नहीं किया गया है कि कौन सी एजेंसी ये परीक्षा करवाएगी। दूसरी बात यह है कि अभी इसके लिए बजट का आवंटन भी नहीं हो पाया है। तो मिला जुला के अगर मैं एक संभावना व्यक्त करूं कि आपके पास कितना समय है, तो देखो ये जो परीक्षा होगी ये जून या जुलाई में अगर आयोग करवाना चाहेगा तो करवा लेगा। जून या जुलाई, मतलब कम से कम जून या जुलाई, तो यहाँ पर इसके आगे भी डेट जा सकती है। लेकिन क्योंकि यहाँ पर कुल पदों की संख्या काफ़ी अच्छी है, उन्नीस सौ तिरपन पद हैं, वैकेंसी 2018 की है और नए आवेदन नहीं आने हैं, तो इसलिए ये जो विज्ञापन है ये उन अभ्यर्थियों के लिए जो लोग इस परीक्षा में शामिल होंगे उनके लिए एक संजीवनी है। तो ये परीक्षा तो निश्चित रूप से होगी और इसी साल होगी। कब होगी महीना बस एक दो महीने आगे पीछे हो सकता है, लेकिन अगर आप चयनित हो गए तो आपके ऊपर से बेरोजगार होने का जो ठप्पा है वो हट जाएगा। वीडियो के लिए अगर आप चयनित हो जाते हैं तो कम से कम एक मानसिक शांति आपको मिल जाती है और आपका जो करियर है वो अपने आप नेक्स्ट लेवल पे चला जाएगा, क्योंकि तब आपको चिंता नहीं रहती है कि अभी हमें एक अदद नौकरी की तलाश है। तो तैयारी आप लोग करते रहें और Current Affair ज़रूर पढ़िएगा। और Current Affair के लिए एक बहुत ही शॉर्ट और संक्षेप में सेशन आज से मैं स्टार्ट करूंगा, जिसमें लास्ट सिक्स मंथ का जो Current Affair है वो भी रहेगा और वर्तमान में जो करंट चल रहा है, क्योंकि वर्तमान में जो जो करंट चल रहा है डे बाय डे, ये करंट भी आपकी वीडियो एग्जाम के लिए, UPPCS के लिए और अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए बहुत ही ज़रूरी है। फिलहाल अगर कोई आपसे कहता है कि EXAM DATE डिक्लेयर हो चुका है तो ये न्यूज़ बिल्कुल गलत है। अभी EXAM DATE बिल्कुल नहीं आई है और परीक्षा जो है ये संभावित है, अभी सिर्फ संभावना है, आयोग ने इसके बारे में कुछ भी नहीं कहा है। तो परीक्षा में अभी कम से कम आपके पास तीन महीने का समय है, अगर आप इसका सदुपयोग कर लेंगे तो आप आसानी से इस परीक्षा को क्रैक भी कर सकेंगे। आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स, उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती की प्रक्रिया सही ढंग से न होने से नाराज अभ्यर्थियों का धरना प्रदर्शन लगातार जारी है। प्रदेश भर से आए अभ्यर्थियों का कहना है कि तीन दिन से हम लोग सचिव पीएनपी अनिल भूषण चतुर्वेदी से मांग कर रहे हैं कि रिजल्ट जारी करते हुए नियुक्ति हेतु लिखित कार्रवाई करें। बुधवार को सचिव अनिल भूषण चतुर्वेदी ने अभ्यर्थियों के प्रतिनिधि मंडल से मुलाकात कर बताया कि एक अंक विवाद संबंधित कार्य अंतिम दौर में चल रहा है, हम जल्दी प्रक्रिया को आगे बढ़ाएंगे। लेकिन प्रदर्शनकारियों का कहना है कि जब तक सचिव हमारा रिजल्ट जारी नहीं करते हैं तब तक हम लोग प्रदर्शन को जारी रखेंगे। मतलब ये जो लड़ाई है वो लंबी चलने के मूड में है। और देखो फ्रेंड्स, PCS INTERVIEW में सवालों का दोहराव कम होने से उलझे अभ्यर्थी। पहले क्या होता था कि पीसीएस में जो प्रश्न पूछे जाते थे वो अक्सर मतलब रिपीट होते थे, लेकिन इस बार ऐसा नहीं है। UPPCS 2022 के लिए INTERVIEW की प्रक्रिया चल रही है और यहाँ पर जो सवाल पूछे जा रहे हैं वो अभ्यर्थियों को चकरा देते हैं। अभी जब पिछला शिफ्ट हुआ था दो दिन पहले तो पूछा गया था कि प्रयागराज हत्याकांड में अगर आप एसडीएम होते तो आप क्या करते। फिलहाल एक नया प्रश्न ये आया कि अगर आप सहायक अध्यापक हैं और बीएसए बन गए तो क्या सुधार करेंगे। इसके अलावा कुछ और भी सवाल थे कि सम्राट अशोक को महान कहा जाता है, अशोक की नीतियां वर्तमान में कैसे प्रासंगिक हैं, हिंडनबर्ग रिपोर्ट से वैश्विक स्तर पर क्या प्रभाव पड़ेगा। जैसा कि आप लोग जानते हैं हिंडनबर्ग रिपोर्ट जो आई थी इसके बाद भारत के शीर्ष उद्यमी का जो सिंहासन है वो हिल गया था, वो टॉप से थर्टी नंबर पर पहुंच गए हैं। और विश्व स्तर पर नए नए संगठन लगातार बन रहे हैं, ऐसा क्यों? समाज में डॉक्टर आम्बेडकर की क्या भूमिका है? ओडीओपी को बेहतर कैसे बना सकते हैं? एफटीए को लेकर भारत और ब्रिटेन के बीच बातचीत चल रही है, एफटीए क्या है? भारत में बिस्मार्क किसे कहा जाता है? पूरी दुनिया में कितने देश हैं? ए वन ए टू मिल्क में कौन सा अच्छा है? भारत में गांवों के पांच प्रजातियों के नाम बताइए। देखो फ्रेंड्स, मैं तो ये कहूँगा कि ए वन और ए टू मिल्क के बारे में अगर आप नहीं जानते हैं तो ज़रूर जानिए। जो ए वन मिल्क है वो बहुत फ़ायदेमंद होता है, जबकि जो ए टू मिल्क होता है उसमें उतने गुण नहीं होते हैं। अगर आपके घर में कोई बच्चा है और आप A two milk that is जो होती है ना गायें जो बहुत ज़्यादा दूध देती हैं, जिनको आप लोग कहते हैं जर्सी गाय, या फिर कुछ ऐसी प्रजातियों के जो जानवर आते हैं, मतलब जो हाइब्रिड होते हैं और उनका प्रोडक्शन मिल्क का बहुत ज़्यादा होता है, तो ये दूध गुणवत्तापूर्ण नहीं माना जाता है। जबकि अगर आप देसी गाय का दूध प्रयोग करें, देसी जो मतलब जो मूल रूप में जो भैंस थी उसका दूध प्रयोग करें तो वो ज़्यादा बेहतर होता है। हालांकि जो मूल रूप में जानवर हैं उन वो जो प्रोडक्शन कम करते हैं लेकिन उनका दूध ज़्यादा गुणकारी होता है। That is A one and A two milk and you must know about this. तो फ्रेंड्स ये थे कुछ बहुत ही ज़रूरी मतलब जानकारियाँ जो कि आपको पता होनी चाहिए। और देखो, अगर आप एक अदद नौकरी की तलाश में हैं तो मेरे पास आपके लिए एक ऑफ़र है, मैं नहीं दे रहा हूँ, ये ऑफ़र स्कूल दे रहे हैं। आप चालीस हज़ार रुपये से अधिक के लिए अगर आप चाहें तो आवेदन कर सकते हैं। जॉब लोकेशन आपकी दिल्ली है और दिल्ली में लगभग कुल मिला के देखा जाए तो उन्नीस से ज़्यादा केवीएस के स्कूल हैं और वहाँ से वर्तमान समय में वॉकिंग INTERVIEW के लिए आपको कॉल किया जा रहा है। तो यहाँ पर चलिए मैं आपको वो NOTIFICATION दिखा देता हूँ, एक बार उसको आप देख लीजिए और कैसे आप आवेदन करेंगे वो भी आप समझ लीजिए। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये जो जॉब लोकेशन है ये दिल्ली से है, दिल्ली रीजन से वॉकिंग INTERVIEW है, conducted in the below mentioned Kendriya Vidyalaya. Registration time is 8:30 AM to 10:30 AM on the day of interview. Interview will start from 9 AM. तो cluster wise venue for walking interview 2023-24, name and address of KV आप यहाँ पर देख सकते हैं। डेट ऑफ INTERVIEW है 9 मार्च, तो 9 मार्च को आपका जो INTERVIEW है ये होगा। और ये किस किस पद के लिए होगा तो आप देख सकते हैं कि ये जो पद हैं ये पीआरटी मतलब प्राइमरी टीचर, पीजीटी, इसके अलावा अगर देखेंगे आप तो टीजीटी के लिए भी पद हैं। तो कहाँ कहाँ पर जॉब लोकेशन है ये भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। सारे जो ये केंद्रीय विद्यालय हैं वो दिल्ली में ही हैं, इनकी लोकेशंस अलग-अलग हैं क्लस्टर 1 और क्लस्टर 2 के मुताबिक। क्लस्टर 1 आप यहाँ पर देख सकते हैं, इसके बाद हम आगे बढ़ें तो क्लस्टर टू के लिए आप यहाँ पर देख सकते हैं। अब मैं सबके नाम पढ़ूंगा तो वीडियो आधे घंटे का हो जाएगा और फिर कुछ लोग तो यूं ही भग जाएंगे। वैसे भी वीडियोज़ को आजकल सपोर्ट बहुत कम मिल पा रहा है, बहुत कम लोग इसे लाइक और शेयर करते हैं। मैं जब स्टेटिक देखता हूँ तो मैं देखता हूँ कि भैया आपका जो चैनल है वो मतलब स्टेटिक पोजीशन में नहीं है बल्कि नीचे जा रहा है, और इसकी मुख्य वजह ये है कि लोग ना तो लाइक कर रहे हैं ना तो शेयर कर रहे हैं। ऐसी स्थिति में मनोबल टूटता है। देखो, सबके लिए एक अलग मना स्थिति होती है, मेरी भी होती है कि जब सपोर्ट नहीं मिलता है तो मन नहीं करता है काम करने का। लेकिन फिर भी मैं प्रयास करता हूँ कि आप लोग जो सही चीज़ है उस तक मैं आप लोगों को पहुँचा सकूँ, और बस इसी उद्देश्य से चैनल चल रहा है। मतलब ऐसा नहीं है कि ये जो चैनल है ये मनी पर्पज़ से है, क्योंकि इससे जो मनी जनरेट होता है वो तो मतलब कुछ भी नहीं है। मैं आपको दिखा सकता हूँ, मतलब अगर मेरा जीवन चैनल पर होता तो मैं तो जिंदा भी नहीं रह पाता। तो सारी चीज़ें हैं यहाँ पर, और क्लस्टर सिक्स है और क्लस्टर सेवन है, तो सभी के बारे में यहाँ पर जानकारी है। वैसे नोटिस ही मैं आपको दे देता हूँ, नोटिस आपको मिल जाएगा हमारे टेलीग्राम चैनल पर, वहाँ पर जाकर इसे आप डाउनलोड कर लीजिएगा और अच्छे से पढ़कर अगर आप आवेदन करना चाहें तो आवेदन कर लीजिएगा, ठीक है। और डाउनलोड करना चाहते हैं डायरेक्ट डायरेक्ट जो NOTIFICATION, तो आप गूगल में सर्च करिए यहाँ पर R O daily dot K V S dot G V dot in, यहाँ पर आपको ये NOTIFICATION भी मिल जाएगा और एप्लीकेशन फॉर्म भी। मैं आपको एक बार एप्लीकेशन फॉर्म भी दिखा देता हूँ। आप जब जाएंगे वहाँ पर तो ये एप्लीकेशन फॉर्म आपको लेकर जाना होगा। बायोडेटा आपको अपने घर पर बना लेना है, इसका प्रिंट आउट ले लीजिएगा। ये फॉर्म भी आपको मिल जाएगा Telegram channel study with Gyan Prakash पर। Study with Gyan Prakash जो टेलीग्राम चैनल है, अगर लिंक काम नहीं करता है तो डायरेक्टली वहाँ पर सर्च कर लेना Study with Gyan Prakash और जो चैनल है उसको ज्वाइन कर लेना। आपको ये जो सारे नोटिफिकेशंस हैं और ये जो फॉर्म वगैरह है सब कुछ आपको वहाँ पर मिलता रहेगा। और जो लोग UPPCS की तैयारी कर रहे हैं तो वो लोग भी जुड़ जाएं, क्योंकि अब से आपको प्रतिदिन कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट PYQs की क्विज में आपको मैं वहाँ पर दूंगा। लेकिन इसका टाइमिंग है रात के लगभग 10 बजे आपको ये PYQs मिलेंगे। हालांकि इसे आप अटैम्प्ट तो कभी भी कर सकते हैं, लेकिन तुरंत अटैम्प्ट करने का मज़ा अलग होता है। तो 10 PM आप लोग बिल्कुल रेडी रहा करें, आपको लास्ट ईयर के 10 PYQs वहाँ पर मैं प्रतिदिन दूंगा। Thank you so much friends, मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। आज्ञा दीजिए, नमस्कार, जय हिंद।